आज के वीडियो का टॉपिक है share Google task on Google chat automatically. आज मैं आप लोगों को सिखाऊंगा कि कैसे आप अपने Google Task की डिटेल्स ऑटोमेटिकली शेयर करवा सकते हैं एज अ मैसेज सेंड करवा के अपने Google Chat के एक पर्टिकुलर स्पेस के ऊपर। जी हाँ, इसके लिए हम automate कर देंगे Google Task को Google Chat से। Then होगा क्या, जैसे ही कोई न्यू टास्क क्रिएट करेंगे हम हमारे Google Task के एक पर्टिकुलर लिस्ट में, तो ऑटोमेटिकली एक मैसेज सेंड हो जाएगा हमारे Google Chat के एक पर्टिकुलर चैनल पे, जहाँ पे टीम मौजूद है उनको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी जिससे कि वो आगे की प्रोसेस कर पाएंगे। कैसे करना है प्रोसेस जानने के लिए बने रहिए इस वीडियो में।
ओके, सबसे पहले हम अपने ब्राउज़र में टाइप करेंगे P A double B L Y Pabbly dot com. सामने आ जाएगी ऑफिशियल वेबसाइट। क्लिक करेंगे साइन अप फ्री पे अपना अकाउंट फ्री में बनाने के लिए। मैं ऑलरेडी अपना फ्री अकाउंट बना चुका हूँ, that's why मैं क्लिक करूँगा साइन इन पे। फर्स्ट ऑप्शन आएगा Pabbly Connect का, क्लिक करूँगा एक्सेस now पर। Then open हो जाएगा Pabbly Connect का डैशबोर्ड। क्रिएट वर्कफ्लो पे क्लिक करके अपने वर्कफ्लो को मैं एक नाम दे दूंगा। मैं एक सिंपल सा नाम दे देता हूँ Google task, Google task to Google chat. ठीक है, मैंने नाम दे दिया Google task to Google chat. आप चाहें तो कुछ और नाम दे सकते हैं। एक बात बता देता हूँ, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगा जो कि होगा इसी वर्कफ्लो का। आपको जाना है, उस लिंक पे क्लिक करना है और आप भी मेरा बनाया ये सेम वर्कफ्लो यूज़ कर पाओगे अपने अकाउंट में, वो भी एकदम फ्री में। वर्कफ्लो को नाम दिया, मेरे सामने दो विंडोज़ आ गई, ट्रिगर और एक्शन की। दोनों ही काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं इंटीग्रेशन में। Trigger means when this happens, जब भी ऐसा हो। एक्शन मीन्स do this, ऐसा कर दो। टॉपिक क्या है, मैं चाहता हूँ कि मेरे Google Task के अंदर जब भी मैं कोई न्यू टास्क क्रिएट करूँ तो उस टास्क से रिलेटेड एक डिटेल्स भरा मैसेज सेंड हो जाए मेरे Google Chat के एक पर्टिकुलर स्पेस पे, जिसका नाम है Pabbly टीम, जहाँ पे मेरी टीम मौजूद है, जिससे कि उनको इन्फॉर्मेशन मिल जाए कि मैंने कोई टास्क क्रिएट किया है अपने Google Task में। ऐसा automation सेट करने के लिए मुझे अपनी ट्रिगर एप्लीकेशन में चूज़ करना होगा Google Task को। सर्च किया, चूज़ कर लिया Google Task को। Then trigger event में हम चूज़ करेंगे न्यू टास्क को। Then उसके बाद क्लिक करेंगे कनेक्ट पे कनेक्शन के लिए, then add new connection पे, then sign in with Google पे। Then अपना गूगल अकाउंट चूज़ कर लेंगे जिस गूगल अकाउंट के Google Task को इंटीग्रेट करना चाहते हैं। नीचे स्क्रॉल करके कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। Don't worry, Pabbly Connect is hundred percent safe. Authorization हो गया है और कनेक्टेड है मेरा Google Task Pabbly Connect से। कनेक्ट होने के बाद यहाँ से मुझे टास्क लिस्ट सिलेक्ट करनी होगी। तो जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे मेरी कुल तीन लिस्ट है, माई टास्क, Pabbly टीम और टीम वर्क। इनमें से एक ये लिस्ट है जिसका नाम है टीम वर्क, जिसमें मैं चाहता हूँ जब भी न्यू टास्क क्रिएट करूँ तो ऑटोमेटिकली उससे रिलेटेड मैसेज सेंड हो मेरे Google Chat के एक पर्टिकुलर स्पेस पे। तो मैं क्या करूँगा, टीम वर्क नाम का अपना जो लास्ट टास्क लिस्ट है वो चूज़ कर लूँगा। देन सिंपली क्लिक करूँगा सेवन सेंड टेस्ट रिक्वेस्ट पे। तो रिसेंटली जो भी मैंने टास्क क्रिएट किया होगा उससे रिलेटेड डिटेल्स मेरे सामने आ जाएंगी। जैसा कि आप देख रहे हैं सबसे रिसेंट जो टास्क मैंने क्रिएट किया जिसका नाम है टेस्ट इवेंट और जिसका डिस्क्रिप्शन है we are just testing this automation और जिसकी ड्यू डेट है मंडे अप्रैल 10, ओके, है ना। तो उससे रिलेटेड डिटेल्स जैसा कि आप लोग देख रहे हैं मेरे सामने आ गई हैं, है ना। ये रहा टाइटल टेस्ट इवेंट और नीचे आ जाएंगे तो ये रहा नोट्स, ओके, है ना, और नीचे आ जाएंगे तो ये रही ड्यू डेट। तो इसका मतलब ये है कि कनेक्शन एकदम प्रॉपर वर्क कर रहा है किसके बीच में, Google Task और Pabbly Connect के बीच में। अब जब भी हम कोई न्यू टास्क क्रिएट करेंगे हमारे किसके अंदर, Google Task के अंदर, तो आफ्टर 10 मिनट्स जैसा कि यहाँ पे लिखा हुआ है this trigger will check for new data in 10 minutes. तो टास्क क्रिएट करने के 10 मिनट के बाद टास्क से रिलेटेड सारी डिटेल्स जैसे कि यहाँ पे ये डिटेल्स आई हैं वो हमारे पास यहाँ पे एज अ रिस्पॉन्स रिसीव्ड हो जाएंगी। अभी ये डिटेल्स तुरंत इसलिए रिसीव्ड हुई हैं क्योंकि मैंने मैनुअली क्लिक किया सेवन सेंड टेस्ट रिक्वेस्ट पे, लेकिन automation सेट हो जाने के बाद ये हर 10 मिनट में वर्क करेगा। अब मैं चाहता हूँ डिटेल्स तो आ गई, इन डिटेल्स से रिलेटेड एक मैसेज सेंड हो जाए मेरे Google Chat के एक पर्टिकुलर स्पेस पे। तो ऐसा automation सेट करवाने के लिए एक्शन एप्लीकेशन में आके चूज़ करना होगा Google Chat को। सर्च किया, चूज़ कर लिया Google Chat को, देन एक्शन इवेंट में चूज़ करेंगे क्रिएट मैसेज को, कनेक्ट पे क्लिक करेंगे कनेक्शन के लिए। देन चैट वेबहुक यूआरएल हमसे ये मांग रहा है, कहाँ मिलेगा, कैसे मिलेगा, क्या करना होगा, सब जानने के लिए आपको जस्ट यहाँ पे जो क्लिक here लिखा हुआ है इस पे क्लिक करना है। तो इस पे आप जैसे क्लिक करेंगे डॉक्यूमेंटेशन आपके सामने आ जाएगा। नीचे स्क्रॉल करना है, यहाँ पे कुल 9 पॉइंट्स दिए गए हैं, इनको आपको फॉलो कर लेना है। चलना है अपने Google Chat को ओपन करना है, ओपन कर लिया। देन जिस भी स्पेस में मैसेज सेंड करवाना चाहते हैं उस स्पेस को ओपन करना है, जैसे कि मैंने ओपन करके रखा है। देन ड्रॉप डाउन पे क्लिक करना है, उसके बाद क्लिक करना है ऐप्स एंड इंटीग्रेशंस पे। ऐप्स एंड इंटीग्रेशंस पे क्लिक करने के बाद मैनेज वेबहुक्स पे क्लिक करना है और यहाँ पे ऐड अनदर पे क्लिक करके एक न्यू वेबहुक ऐड करना है, जिसको आपको नाम दे देना है जो भी आप नाम देना चाहते हैं। तो यहाँ पे मैं तो एक सिंपल सा नाम दे देता हूँ, Google task automation, simple. Then avatar URL में आपको क्या करना है, डॉक्यूमेंटेशन के पास वापस चलना है और यहाँ पे आपको सिक्स्थ पॉइंट मिल जाएगा, यहाँ पे आपको मिल जाएगी अवतार यूआरएल। तो अवतार यूआरएल आपको बिल्कुल देख के कॉपी करनी है, डॉट कॉपी नहीं करना है, सिर्फ पीएनजी तक कॉपी करना है और एक्स्ट्रा स्पेस भी कॉपी नहीं करना है। कॉपी करना है, देन वापस आना है आपको कहाँ पे, अपने Google Chat पे और अवतार यूआरएल वाली फील्ड पे इसको पेस्ट कर देना है। देन चेक करना है कि कोई एक्स्ट्रा स्पेस वगैरह तो नहीं है, नहीं है। अब आपको क्लिक कर देना है सेव पे।
और जैसा कि आप देख रहे हैं Google Task automation के नाम से एक वेबहुक क्रिएट हो गई है, जिसको आपको कॉपी कर लेना है और यहाँ से इसको क्लोज कर देना है। कॉपी करने के बाद Pabbly Connect पे वापस आना है और चैट वेबहुक यूआरएल वाली फील्ड पे पेस्ट कर देना है। देन अब आती है मैसेज की बारी, तो यहाँ पे जिस भी तरह का मैसेज आप चाहते हैं वो टाइप कर लीजिए। मैं यहाँ पे मैसेज टाइप कर देता हूँ, हेलो टीम। यहाँ पे एक सिंपल सा मैसेज मैंने टाइप किया है, hello team, new task details, task title, notes, due date, thanks. Okay, तो यहाँ पे मैंने एक सिंपल सा मैसेज टाइप करा है। आप चाहें जिस तरह का मैसेज चाहें वो टाइप कर सकते हैं, नो प्रॉब्लम, है ना। यहाँ पे मैंने अभी जितना मैसेज टाइप करा है ये पूरा का पूरा हर प्रोसेस में सेम रहेगा। अभी बाकी का जो डेटा मैं अब ऐड करूँगा वो अकॉर्डिंग टू टास्क चेंज होगा। जैसे कि टास्क का टाइटल वो हमें ऊपर मिल चुका है पहले ही, टास्क का टाइटल ये रहा, टेस्ट इवेंट, टास्क का नोट्स और यहाँ पे हमें नीचे ड्यू डेट। ओके, तो ये सारी डिटेल्स हमें क्या करनी है, इनके वन बाय वन आगे ऐड करनी है। ऐड करने के लिए हम एक टेक्निक का यूज़ करेंगे जिनको हम कहते हैं मैपिंग। मैपिंग में हम हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन का डेटा एक्शन एप्लीकेशन में बहुत ही ईजीली ऐड कर सकते हैं। कैसे, हमें जस्ट क्लिक करना होता है ब्लैंक फील्ड पे, है ना, टास्क टाइटल के आगे देन स्पेस देना है, नीचे ऑप्शन आता है Google Task का, क्लिक करेंगे Google Task पे, सारी डिटेल ओपन हो जाएंगी। टास्क टाइटल हमें यहाँ पे फाइंड करना है, ये रहा टेस्ट इवेंट, क्लिक करके इसको हमें ऐड कर देना है, मैप कर देना है। ये जो प्रोसेस मैंने अभी करी इसी को मैपिंग कहते हैं। जितनी ईजी और सिंपल है उतनी ही इंपॉर्टेंट है। क्यों है? क्योंकि नेक्स्ट टाइम जब भी कोई पर्सन या फिर मैं खुद जाके अपने Google Task में कोई न्यू टास्क क्रिएट करूंगा तो ऑब्वियस सी बात है उस टास्क का जो टाइटल होगा वो डिफरेंट होगा। हर बार हर टास्क का टाइटल डिफरेंट होगा, तो जो भी टाइटल होगा ऑटोमेटिकली वो टास्क टाइटल के आगे आके ऐड हो जाएगा, अपडेट हो जाएगा, चेंज हो जाएगा बिना मेरी इन्वॉल्वमेंट के। तो ऑटोमेटिकली डेटा अपडेट फिल करवाने के लिए हमें क्या करना होता है, मैप करना होता है। That's why mapping is important, ठीक है। तो आ जाते हैं इसी तरह से नोट्स हम मैप कर देते हैं, नीचे स्क्रॉल करते हैं, ये रहे notes, we are just testing this automation, ठीक है। देन ड्यू डेट भी हमारे पास है, नीचे आएंगे, ये रही due date tenth of April, okay, click करके मैप कर दिया। एंड सिंपली क्लिक करूंगा अभी सेवन सेंड टेस्ट रिक्वेस्ट पे, तो एक मैसेज जो है यहाँ पे सेंड हो जाएगा ऑटोमेटिकली, टेस्ट मैसेज, जो कि इस बात का प्रूफ होगा कि automation सेट हो गया। तो मैंने क्लिक कर दिया save and send test request पर और रिस्पॉन्स भी आ गया और यहाँ पे तुरंत एक मैसेज भी आ गया, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, hello team, new task details, task title, test event, notes, we are just testing this automation, due date this, thanks. Okay, एकदम परफेक्ट यहाँ पे मैसेज आ गया और इस मैसेज की प्रेजेंस बता रही है कि automation सेट हो गया सक्सेसफुली। अब हमें कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं, नीचे स्क्रॉल करके जस्ट सेव पे क्लिक करना है और ये पूरी प्रोसेस अब ऑटोमेटिकली होगी। क्या होगा ऑटोमेटिकली? अब जब भी मैं अपने Google Task के अंदर कोई न्यू टास्क क्रिएट करूंगा तो आफ्टर टेन मिनट्स उस टास्क से रिलेटेड सारी डिटेल्स एक इस तरह के मैसेज के साथ पैब मेरे Google Chat के इस पर्टिकुलर स्पेस में जिसका नाम है Pabbly टीम सेंड हो जाएंगी बिना मेरी इन्वॉल्वमेंट के। मेरा काम सिर्फ इतना रहेगा कि मुझे न्यू टास्क क्रिएट करना है, बाकी आगे की प्रोसेस सॉफ्टवेयर ऑटोमेटिकली खुद ब खुद कर लेगा और जब तक ये वर्कफ्लो ऑन है ये प्रोसेस होती रहेगी। तो ना सिर्फ इन एप्लीकेशंस को, Pabbly Connect की हेल्प से आप मल्टीपल एप्लीकेशंस को इंटीग्रेट कर सकते हो, ऑटोमेट कर सकते हो बिना किसी परेशानी के। जाते जाते एक बात फिर से बता देता हूँ, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगा जो कि होगा इसी वर्कफ्लो का। आपको जाना है, उस लिंक पे क्लिक करना है और आप भी मेरा बनाया ये सेम वर्कफ्लो यूज़ कर पाओगे अपने अकाउंट में, वो भी एकदम फ्री में।
अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट आता है या फिर आपके कुछ क्वेश्चंस होते हैं या फिर आप मुझसे या मेरी टीम से बात करना चाहते हैं तो यहाँ दी गई लिंक पे, जैसा कि आप देख रहे हैं Pabbly फॉर्म का यहाँ पे लिंक दिया हुआ है, यहाँ पे आप अपने क्वेश्चंस, क्वेरीज जो भी आपको पूछना है वो आप पूछ सकते हैं। सेकंड थिंग, अगर आपको Pabbly Connect की प्राइस जाननी है तो इस लिंक पे जाके चेक कीजिए। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट, अगर ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करना मत भूलेगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। Thank you.